हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर तो दोस्तों आज का रिव्यू एक विवर रिक्वेस्टेड रिव्यू है एक्चली इस चैनल के विवर ने कुछ समय पहले इस पंटिकलर कॉमिक सीरीज की रिव्यू वीडियो रिक्वेस्ट की थी तो आज हाजिर हूँ मैं आप सब के सामने उस comic शंकला का review लेकर जिसे हम कहते हैं Operation Decay दोस्तों ये comic series published की है एक Indian comic book publishing company Holy Cow Entertainment ने उनके कुछ दूसरे books के review मैंने पहले भी किये हैं जैसे The Last Asurant Volume 1 and 2 जिनका link आपको यहीं कहीं आ रहा होगा अब चाहें तो इस video को देखने के बाद उन videos को जाकर check out कर सकता है इस video को बनाने मुझे थोड़ा समय लग गया क्योंकि जिस series की हम यहाँ आज बात करने वाले हैं ये एक crossover event है and it is a culmination of everything that has happened in the Holy Cow universe so far जिसका मतलब यह है कि Holy Cow की पिछली कहानियों को बिना पढ़े इस series को पढ़ा नहीं जा सकता है अगर मैं इसे और simple terms में समझाऊं तो जैसे आप Marvel की solo superhero movies बिना देखे जो crossover movie है Avengers उसका मजा नहीं ले पाएंगे ठीक वैसे ही यहाँ भी आपको Operation Decay पढ़ने से पहले Holy Cow के अब तक के जो भी published comic books हैं या comic book series हैं उनको पढ़ना पढ़ेगा इस series में दोस्तों कुल 5 comics हैं तो जैसे का आप यहाँ देख सकता हैं यह Operation Decay volume 1 Operation Decay volume 2 यह हो गई volume 3 यह volume 4 और अंत में यह volume 5 तो कुल 5 किताब हैं श्रंकला में हम बात करेंगे पूरी श्रंकला की तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले look और feel से तो सबसे पहले अगर मैं आपको covers दिखाऊं दोस्तों तो आप realize करेंगे कि यह जो covers हैं यह सारे thematic covers हैं जिसका की अर्थ है कि covers एक तरह कहीं दिखते हैं तो आप देख सकते हैं सब में cover art है और जिस font से Operation Decay लिखा हुए है या फिर जो creators के नाम लिखे हुए हैं और यह background का जो black strip है फेड होता हुआ यह पूरा similar है और यह हर comic में है series के तो एक consistency बनी रहती है अगर मैं back cover की बात करूँ तो सब के पीछे जो synopsis है उस किताब का या उस कहानी का वो दिया हुआ है और साथ में bottom में holy cow का जो logo है वो है उनका website address ISBN और यहां पर price है spines मैं आपको दिखा देता हूँ spines कुछ इस तरह के दिखते हैं तो चलिए अब बात करते हैं सारे किताबों की तो देखते हैं अंदर का artwork और बात करेंगे कहानी और दूसरे technical aspects की तो मैं एक किताब यहां रखकर बाकी किताब अलग रख देता हूँ तो शुरू करते हैं इस से जो volume 1 है तो अंदर में दोस्तों यहां पर internal जो cover है उसमें creators के नाम है तो इस कहानी को लिखा है अश्विन कल्माने ने और इसमें artwork काफी सारे creators ने किये हैं तो इस पहली किताब में artwork है हर्षो मोहन चट्टराज का और colors हैं throughout प्रसाद पतनाएक के साथ में बीच में कभी कभी कुछ guests colorist या guest line artist फ्री है letters and graphic design किशन हर्चंदानी cover art जो है वो है विवेक गोयल का बनाया हुआ साथ में है प्रसाद पतनाएक colors पे और CEO and art director विवेक गोयल और यहाँ पे पहला जो page है इसमें introduction है सौमिन सुरेश पतेल दोरा लिखा हुआ और फिर यहाँ से कहानी शुरू हो जाती है तो अगर कहानी की बात करें दोस्तों तो एक DK नाम की mysterious entity पूरे universe को तबाह करना चाहती है और obvious है कि उसे रोकने के लिए कोई चाहिए यहाँ step in करते हैं HC universe या holy cow universe के super heroes जैसे शैतान, अयूद, ओकारी और देश क्या यह मिलकर humanity को defend कर पाते हैं या decay अपने मकसद में काम्याब हो जाती है यह पता चलेगा आपको इस कहानी को पढ़ने पर इस series के पहले दो parts actually में अयूद और ओकारी के stories जादा हैं और crossover कम इसलिए title पर भी अयूद और volume 2 में ओकारी लिखा हुआ है actual crossover third part से शुरू होती है पहला part बढ़िया है, it did a good job in setting up the antagonist antagonist कौन है, उसका मकसद क्या है और वो किस तरह से operate कर रहा है ये सारी चीज़ों को काफी अच्छे से establish किया गया है इस part में इन सारे घटना करम में अयूद involved रहता है क्योंकि जैसा मैंने बताया है, ये mainly उसी की कहानी है दूसरा part जो है, वो उकारी को dedicated है तो चलिए उस किताब को देखता है तो इसमें जैसा आप देख सकता है title के नीचे volume 2 उकारी लिखी हुई है I feel it is the best part of the series और इसकी कहानी सबसे बड़ी है artwork भी अच्छा है और conclusion भी इसमें artwork है कदम ग्यादू का पर यहां से problem शुरू होती है storytelling के मामले में बाकी के parts यानि 3rd, 4th और 5th वो standard maintain नहीं कर पाते हैं जो 1st और 2nd part ने set की थी देश has been put in the story just for the sake of it वो बहुत limited time के लिए दिखता है और कहानी में उसके करने के लिए जादा कुछ है भी नहीं Caster series में है ही नहीं सिवाए 4th part के intro page में जहां उसका status quo बताया गया है जो अगर आपने Caster की individual series पढ़ी है तो आपको वैसे भी मालूम होगा Now what's funny is although the series doesn't really involve all the characters of HC they still appear on the cover which I think is kind of misleading कहानी में कुछ DSI agents भी है Now DSI वो organization है जो इन सारे superheroes को hire करती है इस entity के गैंस लड़ने के लिए Earth को defend करने के लिए और इन सारे ही agents का जो introduction है वो थोड़ा rushed है जिससे की आप इन लोगों से connect नहीं कर पाता है एक चीज और जो मेरे लिए अभी तक mystery बनी हुई है वो ये कि DSI को कैसे पता चलता है कि decay को रोकने के लिए उन्हें actually में करना क्या है कहानी का villain threatens to wipe off all of existence however the kind of tension that one would associate with the story वो कहीं न कहीं मुझे missing लगी है parts 4 और 5 की अगर बात करें तो उसमें extended action sequences हैं और story बहुत ही कम कुछ action sequences तो book 4 के middle के आसपाश शूरू हुए थे और वो जाकर book 5 के almost end पर खतम होते हैं जिससे की आप थोड़े से उप जाते हैं मतलब आपको ऐसा feel होता है कि action जल्दी से खतम हो और आगे की events जो हैं वो जल्दी अल्दी घटे जिस तरह से कुछ villains मरते हैं वो भी काफी क्लीशे है पुरानी Bollywood फिल्मों की तरह और कहानी इस चीज़ को acknowledge भी करती है अगर artwork की बात करें दोस्तों तो artwork काबिले तारीफ है जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें काफी सारे artists ने काम किया है तो पहली किताब पे artwork है हर्शो मोहन चट्टराज का दूसरी किताब जो हमने देखी उकारी उसमें artwork है तदाम ग्यादू का और थ्री से लेकर फाइव तक artwork है होली काउ के जैसा मैंने आपको पहले ही बताया है कि बीच बीच में कहीं कहीं अगर flashback scenes है या ongoing story से हट कर कुछ दिखाया जा रहा है तो उन artworks को करने के लिए guest artists भी आए हैं जैसे ये जो sequence है यहाँ पे दहक और अयूद का इसे करने के लिए राजीब दास को लाया गया है इसी तरह अभिलाश पांडा जी का भी है इसमें artwork देख सकते हैं ये artwork जो है ये काफी different है किताब की जो बाकी artwork है उससे आप खुदी compare कर सकते हैं इस artwork से चलिए चाथी किताब देख लेता है इसमें भी artwork गौरफ शिवास्तव और अभिनाज घोषका है तो जैसा कि मैंने आपको बताया है guest artists use किये गया है काफी जगों पर coloring के अगर बात करें तो coloring is fab मतलब so gorgeous मुझे लगता है प्रसाद पतनायक Indian Comics Industry के आज के time के सबसे best colorist है मतलब उनका कोई जवाब नहीं आप खुदी इन pictures को देख सकते है और आप खुदी अंदाजा लगा सकते है मतलब मैं तो बिल्कुल fan हूँ प्रसाद पतनायका colors ने पूरे किताब में जान डाल दी है artwork उसके कारण और भी जादा निखर के आता है बहुत ही बहतरीन दिखता है lettering की अगर बात करें तो lettering ठीक ठाक है dialogues crisp है contemporary है आज के time के है मतलब आज के time में जैसे movies में या comic books में characters बात करते हैं बिल्कुल उस तरह से ही conversations बगरा है हाला कि proof reading में थोड़ा shocking है कि बहुत सारी गलतियां है जो miss out हो गई है तो कहीं कहीं आपको grammatical errors मिल जाएंगे spelling mistakes बगरा है कुछ और artwork में आपको दिखा दाता हूँ यह देखिये काफी सारे splash pages है बड़े बड़े panels है artwork is a high point of this book यह देखिये जो extended fight sequences की में बात कर रहा था यह वही fight sequence है तो यह basically book 4 में start हुई है almost किताब के middle से और यह पूरी चलती है book 5 के end तक तो चलिए last part देख लेता है तो दोस्तों अगर overall इस शंकला के बारे मैं बोलूं तो इस कहानी में काफी potential था यह series जिस तरह से शुरू हुई थी इसका जो पहला भाग था जिसमें अयूद का intro था और जिस तरह से कहानी को set up किया गया था और उसके बाद जो second part जिसमें basically उकारी की introduction थी बहुत ही बढ़िया कहानिया पहली और दूसरी और आप काफी excited हो जाते हैं इसके बाद exactly क्या होता है यह जानने के लिए क्योंकि Operation Decay जो crossover event है वो actually third part से शुरू होती है but for some reason तीसरे भाग के बाद से कहानी बहुत lacklustre हो गई चौथे भाग तक आते आते आप realize करते हैं कि अब कहानी रही नहीं गई है it's just action that's happening non-stop characters एक के बाद एक villain से लड़ रहे हैं एक के बाद एक evil entities आ रहे हैं और super heroes उनसे fight कर रहे हैं but कहानी बिल्कुल से खतम हो जाती है तो जो build up one or two में किया गया था वो suddenly three के बाद से कहानी उसको justify नहीं कर पाती है और जब आप इस saga के end तक पहुँचते हैं मैं बहुत ज़्यादा harsh नहीं होना चाहता but मुझे जो लगा वो मैंने कहा तो अगर इसका one line review मुझे देना हो तो मैं यही कहूंगा Operation Decay could have been much more and it is an opportunity that I feel went wasted However, it's still one of its kind crossover event in Indian comics और मैं समझता हूं कि पहली दो कहानिया जो है volume one की और volume two की और उसके बाद जो artwork है consistent बढ़ियां artwork और of course the coloring इन सब चीजों के लिए आप इस रंखला को ले सकते हैं pages के अगर बात करूं तो 75 to 100 pages के बीच में सारे किताबों में pages हैं तो basically अगर आप सारे pages को जोडेंगे तो this story spans over 400 pages और अगर मैं price की बात करूं तो हर comic book का price है 699 मतलब 700 rupees approximately आप अगर holy cow के website से purchase करते हैं तो आपको कुछ discount में मिल जाएगा और बताना चाहूंगा ये जो covers आप यहां देख रहे हैं ये सारे normal covers हैं मतलब original covers हैं इसके अलावा इन सारे comics के variant covers भी हैं जो again आप holy cow के website पर जाकर purchase कर सकते हैं variant covers का जो price है वो normal cover से थोड़ा जादा होगा So that was my review of operation decay the big crossover event from holy cow entertainment अपने comment से मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अगर आपको इस तरह का content पसंद आता है तो channel को subscribe करना ना भूले अब मुलकात होगी आपसे एक दूसरे वीडियो में तब तक के लिए take care of yourselves and bye bye